स्पीड के सुल्तान उम्रान मलिक का भारत के लिए खेलने का सपना पूरा हुआ साउथ अफरीका के खिलाफ हाल में भारत में संपन T20 इंटरनेशनल सीरीज के पाँच मैचों में डेब्यू करने का उम्रान को इंतजार ही रहा लेकिन 26 जून 2022 का दिन 22 साल के उम्रान के लिए हमेशा यादगार रहेगा उम्रान मलिक आयरलेंड के खिलाफ अपना पहला T20 इंटरनेशनल खेलने जा रहे हैं ये भी सयोग है कि जिस भुवनेश्वर कुमार को उम्रान मलिक अपना रोल मॉडल मानते हैं उन्हीं भुवनेश्वर से उन्हें डेब्यू कैप मिली भुवनेश्वर और उम्रान आईपियल में दोनों ही सन्राइजर सहधराबाद से खेलते हैं PCCI ने भुवनेश्वर के और से उम्रान को कैप दिये जाने की फोटो अपने ट्विटर हेंडल पर शेयर की साथ ही लिखा एक सप्लाप पूरा हुआ उम्रान मरिक को बदाई जो टीम इंडिया के लिए T20 इंटरनेश्वर डेब्यू करने जा रहे हैं IPL में इस साल उम्रान ने जहां 157 किलोमीटर प्रति घंटा की अधिक्तम स्पीड दिखाई थी मैं 22 विकेट भी लिए भारत को आयर्लेंड से 26 और 28 जून को दो T20 इंटरनेश्वर मैच खेलने हैं पिरो रिपोर्ट देश डामा आपको ये वीडियो कैसा लगा या अगर आपके दिमाग में कोई सवाल है तो कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा वीडियो पसंद आया तो लाइक शेर करना ना भूलेगा आपने देश डामा को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन के लिए गंटी वाला बटन दबाही दिया होगा फिर मुलाकात होगी आपसे कब तक के लिए नमस्कार